Hello hello everyone, welcome to this session. आज अपने इस सेशन में हम लोग देखने जा रहे हैं Accounting equation. जैसा कि हम जानते हैं कि Balance sheet जो हमारा बनता है वो टी फॉर्मेट में बनता है। किस पे बनता है? टी फॉर्मेट पे अपना Balance sheet बनता है। मीन्स एक तरफ क्या होती है, Capital+Liability, और एक तरफ क्या होता है, एसेट। मीन्स ये दोनों हमेशा ही क्या होगा, बराबर। According to double accounting system हमेशा ये दोनों क्या होने चाहिए, बराबर होने चाहिए। इसी के बेस पे हम लोग का एक कॉन्सेप्ट क्या है, accounting equation concept. Means asset is always equal to capital plus liability. जब हम ट्रेडिशनल अप्रोच की बात करते हैं तो वहां पे हम कंफ्यूज रहते हैं कि ये हो कैसे रहा है, लेकिन जब हम मॉडर्न अप्रोच की बात करते हैं तो ये चीज़ें हमें यहाँ पे ज़्यादा क्लियर हो जाती हैं। अब हम धीरे-धीरे देखेंगे, है ना। हमारे पास एक एग्जाम्पल भी है। इस एग्जाम्पल को मोस्टली हम लोग क्या करते हैं, जनरलाइज करते हैं, लेकिन अभी हम क्या करेंगे, Accounting equation से समझेंगे कि कैसे ये जो इक्वेशन है asset equal to capital plus liability work करता है। ठीक है, इसके लिए दो रूल्स, दो रूल्स इनफैक्ट तीन रूल्स देख लेंगे हम। तीन रूल्स हमेशा याद रखेंगे, ये नोट कर लेंगे। ये क्या है, first rules, income should be added to capital. जो भी इनकम होने वाला है, मीन्स इनकम और गेन्स, वो जो भी होगा वो हमेशा Capital में ऐड होगा। और एक्सपेंस क्या होगा और लॉसेस ये क्या होगा, डिडक्ट होगा, मीन्स घट जाएगा अपने Capital से। और तीसरा आता है asset is always equal to, ये हमेशा मैच करना चाहिए, means this equal to this. कोई भी ट्रांजेक्शन, हम एक भी ट्रांजेक्शन अगर लेते हैं बिजनेस का तो उसका इफेक्ट क्या आना चाहिए, asset should be always equal to capital plus liability. ठीक है, इसमें एक चीज और समझ सकते हैं कि Capital को क्यों, इस, इस इनकम को क्यों ऐड करें Capital में और एक्सपेंस को क्यों लेस करें। तो ये बात समझ में आती होगी आपको कि income minus expense equal to क्या होता है, प्रॉफिट, है ना। Income minus expense equal to profit. ये प्रॉफिट कहाँ जाता है, ये प्रॉफिट हमेशा Capital में ऐड हो जाता है ना, होता है ना। Balance sheet यहाँ पे क्या करते हैं, Capital लेते हैं तो प्लस प्रॉफिट ले लेते हैं ना, यहाँ पे, यहाँ पे प्रॉफिट को ऐड कर लेते हैं। इसीलिए क्या करते हैं कि इसके नेट को नहीं लेकर के हम अलग-अलग इनकम अलग लेंगे, कैप ऐड करेंगे Capital में यहाँ पे, और एक्सपेंस को लेस करेंगे, इस समझने के लिए है, ठीक है। इसे आप नोट कर सकते हैं इस वाले को, है? बाकी हम समझते हैं कि कैसे हमारा ट्रांजेक्शन है ना चल रहा है। आइए तो इसे हम हटा लें, ये समझने के लिए था, ठीक है। अब चलते हैं, ठीक है। पूरे क्लास को देखिएगा, पूरे सेशन को देखिएगा, है ना, चीजें बहुत इजी लगने लगेंगी कि किस तरीके से हमारा Accounting equation बड़ा आसानी से हम, है ना, समझ में आने वाली चीज होती है ये, ठीक। तो चलते हैं। तो पहला है ट्रांजेक्शन पढ़ लेते हैं, सॉरी बिजनेस अपने क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। Transaction of Ritvik for 2022 April are as under, present these are accounting equation. ये सारे है ना बिजनेस ट्रांजैक्शंस है जिसको कि हमें Accounting equation के फॉर्म में प्रेजेंट करना है। Means asset is equal to capital plus liability के फॉर्म में करना है। अब समझते हैं फर्स्ट, फर्स्ट अप्रैल को क्या ट्रांजेक्शन हो रहा है। Ritwik started business with cash, with only cash नहीं लिखा है, विथ रुपीज फाइव लाख में फाइव लाख पैसे लगाया। यहाँ पे ये समझना है ना कि हमेशा जब भी कैश की बात करेंगे ना तो हम यहाँ पे बैंक लेकर के चलने वाले हैं, क्योंकि कैश जनरली गवर्नमेंट ना मोस्टली इनकम टैक्स जो है वो अलाउ नहीं करती है कैश में बड़ा ट्रांजेक्शन करना, ठीक है। तो हम मान के चलेंगे कि हम cash is equivalent to bank, तो बैंक लेके चलेंगे, ठीक है। तो क्या हो रहा है, हम बिजनेस जब, अ, ये ट्रांजेक्शन देखते हैं तो हम इसकी जनरल एंट्री क्या करते हैं, cash account debit to capital account, ये करते हैं। इसका मतलब एक बिजनेस में कैश या बैंक, यहाँ बैंक की बात करें बैंक बढ़ जाएगा, तो हम ऐसे लिखेंगे कितना है पाँच लाख, फाइव लाख है ना, फाइव लाख, फाइव लाख बढ़ गया। और क्या बढ़ा, Capital, Capital बढ़ा है ना, बिजनेस में क्या आया, Capital आया, तो Capital बढ़ा, तो यहाँ पे हम Capital ले लेंगे, यहाँ पे आ जाएगा Capital कितना, ठीक है, ये आ गया Capital, ठीक है। देखिए ये दिस इक्वल टू दिस बराबर हो रहा है ना। अभी अगर हम इसको अगर इक्वल करना चाहें तो ये फाइव लैक्स और ये फाइव लैक्स हो गया ना, ये कर सकते हैं, ठीक, लेकिन ये समझने के लिए है, ठीक है। इसको अभी हम नहीं कर रहे हैं, इसको हटा लेते हैं, ठीक है। अब देखिए क्या होगा, मतलब दोनों हमेशा जो भी ट्रांजेक्शन उठाएंगे ना उसके दोनों जगह इंपैक्ट पड़ेंगे और अल्टीमेटली दोनों मैच करेगा। दूसरा ट्रांजेक्शन आते हैं, bought goods for rupees fifty thousand, means नाम नहीं है, कैश में होगा ये, नाम नहीं है तो कैश में ही होगा, मीन्स बैंक। तो क्या होगा, जब बाउट करते हैं तो क्या होगा, पैसा जा रहा है बिजनेस से, पैसा जा रहा है माइनस फिफ्टी थाउजेंड, ठीक है। और क्या हो गया, ये बाउट क्या, परचेज किया है ना, एक्सपेंस है ना, तो यहाँ पे एक्सपेंस बताता है ना, डिडक्ट कर लेना, मीन्स यहाँ पे हम क्या कर लेंगे, यहाँ पे ऐसे कर लेते हैं माइनस फिफ्टी थाउजेंड एक्सपेंस है। यहाँ पे Capital और सेल्स सबको एक जगह लिखेंगे, ठीक है ना, और यहाँ पे एक्सपेंस वाले को लिखेंगे, ठीक है। तो इधर माइनस इधर माइनस, ठीक है, इक्वल। थर्ड पे आते हैं, थर्ड वन हमारा है फोर्थ को, drew cash from bank, bank से पैसा निकाला, कैश आया, मीन्स क्या हो गया, बैंक में कितना टेन थाउजेंड कम हो गया, निकाल लिया, और कहां पे आ गया ये, कैश में आ गया। देखिए यहाँ पे इफेक्ट नील है तो यहाँ पे भी कुछ भी नहीं आने वाला है, दिस इक्वल टू दिस अभी भी चल रहा है ये, ठीक है ना। नेक्स्ट ट्रांजेक्शन में आते हैं, sold to Rishabh goods on credit, मतलब क्रेडिट पे बेचा है किसको, ऋषभ को, मीन्स सेल हो रहा है ना, तो सेल है तो इनकम है, इनकम कितना आ गया यहाँ पे, two lakh fifty thousand income, plus करेंगे, ठीक है, प्लस हो गया टू लाख फिफ्टी थाउजेंड, ठीक। तो इधर हुआ तो इधर भी तो कुछ होगा ना, इधर हुआ तो इधर भी तो कुछ होगा, तो इधर क्या हो जाएगा माय डियर फ्रेंड, इधर हो जाएगा क्या, हमारा क्या है ऋषभ, ऋषभ क्या है, यहाँ पे हमने उसे उधार में बेचा है तो वो रिसीवेबल्स है ना हमारे लिए, हमें बाद में वो पैसा देगा, मतलब ऋत्विक को वो बाद में पैसा देगा, तो अभी वो किसके लिए क्या है, एसेट है ना, ट्रेड रिसीवेबल बोलते हैं उसको। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, रिसीवेबल्स में आ जाएंगे, रिसीवेबल्स में यहाँ देखिए प्लस कितना, टू लाख फिफ्टी थाउजेंड, तो इधर प्लस इधर प्लस दोनों बराबर हो गया, ठीक। अब चलते हैं हम अगले ट्रांजेक्शन में, बोलता है bought goods from Shrikesh on credit, Shrikesh से क्रेडिट पे खरीदा, मीन्स क्रेडिट पे खरीदा तो मतलब परचेस किया, एक्सपेंस हो गया, एक्सपेंस हो गया कितना, two lakh twenty five thousand minus हो गया Capital से, जो यहाँ पे बोल रहे थे हम, यहाँ माइनस कर रहे हैं हम, ठीक है। और साथ साथ क्या हुआ, हमारी लायबिलिटी भी तो, मतलब खर्चा तो किया तो लायबिलिटी हमारी बढ़ गई, यहाँ पे हम आ जाते हैं प्लस, ठीक है ना, two lakh twenty five thousand liability बढ़ गई, पेबल है ना, मतलब उधार में खरीदा है तो क्या है, पेबल है ये, मतलब उसको ऋत्विक उसको पे करेगा बाद में, ये ऋत्विक के लिए लायबिलिटी, ऋत्विक के बिजनेस के लिए लायबिलिटी है, है ना, तो पे करने, करने वाला है ऋत्विक, तो पे करेगा तो यहाँ क्या हो गया, यहाँ पे एक्सपेंस हुआ, यहाँ पे ये लायबिलिटी बनी, मतलब लायबिलिटी बढ़ी और एक्सपेंस मतलब Capital कम हुआ, तो अल्टीमेटली जीरो, तो इसलिए इधर कुछ भी नहीं लिखा है, अभी भी ये इक्वल चल रहा है, ठीक। अब नेक्स्ट में आते हैं, receive from Rishabh and allowed discount five thousand, means receive किया है किससे, ऋषभ से, तो रिसीव क्या किया, क्या बैंक, हम मान के चलेंगे cash is equal to bank, तो बैंक में कितना रिसीव कर लिया है, two lakhs forty five thousand receive कर लिया है, two lakh forty five thousand receive कर लिया है, ठीक है, और डिस्काउंट दे दिया। अब देखिए रिसीव किया है तो एंट्री क्या बनती है, ऐसे बोलेंगे तो bank account debit two lakh forty five thousand, है ना, डिस्काउंट अलाउड किया है, अलाउड अकाउंट फाइव थाउजेंड, और टू कौन सा, ऋषभ है ना, ऋषभ, ऋषभ कितना, टू लैक्स फिफ्टी थाउजेंड, ये बोल सकते हैं। मतलब बैंक में क्या हो गया, बढ़ गया तो बढ़ा दिया। डिस्काउंट अलाउड क्या है हमारे लिए, डिस्काउंट अलाउड एक्सपेंस, तो एक्सपेंस हो रहा है ना, डिस्काउंट अलाउड किया है तो एक्सपेंस है, तो यहाँ पे एक्सपेंस में हम लोग क्या कर लेंगे, माइनस फाइव थाउजेंड, ठीक है। और ऋषभ क्या हो गया, कम हो गया ना, हमारी लाइबिलिटी थी पहले ऋषभ, ऋषभ से हमने है ना रिसीव किया है, मतलब ऋषभ हमारे लिए डेटर था, रिसीवेबल था। देखिए यहाँ पे two lakh fifty, two lakh fifty thousand, अब वो ऋषभ खत्म हो गया, मीन्स यहाँ पे क्या हो गया, ये खत्म हो गया ऋषभ, है ना, ऋषभ खत्म, उसकी हमारा एसेट जो था वो खत्म हो गया क्योंकि उसने पे कर दिया हमें पैसा और कुछ डिस्काउंट हमने दे दिया उसको। मतलब यहाँ पे 250, तो इफेक्ट देखेंगे, यहाँ पे 250, 250 गया, ये खत्म, ये 245 और यहाँ पे इसका इफेक्ट आ जाएगा, ठीक है ना। अब देखते हैं नेक्स्ट, अगला एंट्री क्या आ जाएगा, paid Shrikesh rupees two lakh fifteen thousand and receive discount. अब पे कर दिया है तो श्रीकेश को पे किया, इसका मतलब बैंक चला गया हमारे यहाँ से, कितना आ गया है 215, ठीक है ना, 215 चला गया है, ठीक है, 215 गया है, कैश बैंक चला गया, ठीक है। डिस्काउंट हमें यहाँ पे क्या हो रहा मिला है ना, इनकम है ना, तो इनकम के लिए क्या बोलता है, इनकम और सेल हो तो उसको क्या कर लें हम, ऐड कर लेते हैं। तो हमने ऐड कर लिया है 10,000 को, ठीक है। और हमारा जब उस हमने उसको पे किया है, इसका मतलब हमारी लाइबिलिटी खत्म हो गई। तो लाइबिलिटी कितने से थी ऋषिकेश की, 2,25,000 से, तो ये खत्म हो गई हमारी लाइबिलिटी, ठीक है, ये लाइबिलिटी खत्म हो गई हमारी, ठीक। अब आते हैं कैश सेल्स, मतलब कैश में सेल किया, सेल किया तो कैश आया, मीन्स बैंक आया, कितने लाख से, 6 लाख से आया, ठीक है। और क्या हो गया, इनकम हो गया ना, 6 लाख इनकम हो गया, मतलब Capital बढ़ गया ना, इनकम होना मतलब यहाँ पे ये वाले रूल से Capital बढ़ गया, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट में, नेक्स्ट बोला पेड रेंट, मतलब बैंक घट गया इतना से 50,000, ठीक है। और ये क्या है हमारे लिए, इसको हटा लेते हैं, ठीक है, ये समझने के लिए था, ठीक है। अब रेंट पे किया है तो रेंट क्या है, एक्सपेंस है, तो एक्सपेंस माइनस, यहाँ पे माइनस, यहाँ पे माइनस, ठीक है। अब आ जाते हैं पेड सैलरी, सेम बैंक चला कम हो गया यहाँ से, ठीक है, और एक्सपेंस यहाँ पे ठीक है। ये जैसे जैसे ये यहाँ इफेक्ट आएगा उसका यहाँ इफेक्ट आएगा। अब हम टोटल करके देख लेंगे और मैच करना चाहिए हमारा ये, तो हमें समझ आएगा Accounting equation कैसे प्रूफ हो रहा है, ठीक है ना। L H S equal to R H S. अब यहाँ देखिए, यहाँ पे हम करेंगे, यहाँ पे देखेंगे ये, तो ये क्या प्लस माइनस ये जीरो हो जाएगा, ठीक है। इसे ऐड कीजिए, ठीक, और इसे ही देखिए यहाँ पे ये है प्लस जितना प्लस, तो ये क्या हो जाएगा जीरो। इसे देखिए लॉस फिफ्टी, तो इसे ऐड कर लेते हैं हम वन लाख फिफ्टी और टू लैक्स और two and two four lakhs seventy five thousand minus, ठीक है। कैसे आया फिफ्टी, टू लैक्स ये हो गया, four lakhs seventy five thousand minus में, ठीक है ना। अब ये देख लेते हैं फाइव सेल्स, ठीक है, फाइव लैक्स हमारा, जस्ट मिनट, ये Capital था हमारा, Capital, ये हमारा two lakh fifty thousand, six lakhs और टेन थाउजेंड इनकम, तो five two seven fifty six कितना हो जाएगा ये फाइव टू सेवन फिफ्टी और सेवन सिक्सटी मैं थर्टीन सिक्सटी, ठीक है। और ये कितना हो जाए, ये आ गया हमारा, ठीक है, ये हमारा तो इस साइड का है, है ना, एसेट साइड वाला। अब यहाँ पे ऐड कर लेते हैं ये, ये हमारा फाइव लैक्स माइनस ये माइनस, इसका तो इफेक्ट कुछ भी नहीं रहेगा क्योंकि प्लस माइनस और minus ten and plus ten thousand, तो ये हमारा आ गया नेट फोर फिफ्टी फाइव, ठीक है। अब हम ऐसे ऐड कर लेते हैं इसको, फोर ये हो गया, प्लस वाला पहले कर लें हम, two fifty five, six lakhs, six lakhs और माइनस में देख लें तो माइनस में ये फिफ्टी, ठीक है, ये माइनस में two fifty, sorry two fifteen, two fifteen minus minus fifty minus one lakh, कितना हो गया ये two lakhs four lakh fifteen thousand, four lakhs fifteen thousand minus, और यहाँ कितना हो गया सेवन और सिक्स थर्टीन फोर्टी फाइव, तो ये अल्टीमेटली कितना आ रहा है नाइन, इसको करेंगे तो नाइन plus fifty, two lakhs और टू लैक्स, तो ये फोर थर्टी हो जाएगा ना, ये फोर थर्टी, तो ये कितना आ जाएगा, ये नाइन, ये ऐसे कर लें इसको, ये टोटल में, ये टोटल कर लें हमारा तो थर्टीन सिक्सटी है, ये तो हमारा ज़ीरो आ गया, इसका ज़ीरो आ गया, ठीक है ना, ये ज़ीरो आ गया, ये नाइन थर्टी आया, मीन्स नाइन थर्टी इधर भी आना है, तो देखिए thirteen sixty minus four thirty कितना आ जाएगा, ये nine thirty, means this is equal to this, यहाँ देखिए है ना, this is equal to this आ गया ना। मीन्स Accounting equations के हिसाब से जब भी हम अपने ट्रांजेक्शन्स को उस पर रखेंगे इस फॉर्मेट पे, ठीक है, तो हमेशा रिजल्ट क्या आने वाला है, दिस पोर्शन, मतलब this portion is equal to this portion, ठीक है। इसमें चीज़ें और भी आ सकती हैं, बट एग्जाम्पल के लिए इतना लिया, बस इतना समझना कि जितने एसेट हैं वो एक तरफ, जितनी लायबिलिटीज है वो एक तरफ। जैसे जैसे ट्रांजेक्शन हो जाएगा वैसे वैसे हम इसमें putting the value getting the result वाली बात है, और ये हमेशा इक्वल होगा। इससे ये पता चलता है कि Balance sheet आखिर क्यों टैली कर जाता है हमारा, इसीलिए टैली कर जाता है हमारा, क्योंकि Balance sheet में भी एसेट एक तरफ होता है और Capital लायबिलिटी एक तरफ होती है, ठीक है। तो होप कि ये क्लास आपको अच्छा लगा हो, समझ में आई हो चीज़ें कि Accounting equation कैसे वर्क करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में हम लोग बात करेंगे कुछ लेजर Accounts पे कि लेजर Accounts क्या होता है, उसकी पोस्टिंग कैसे करते हैं, हाँ, कुछ इसी तरह के एग्जाम्पल लेंगे और हम लेजर बनाएंगे और उस लेजर से ट्रायल बैलेंस भी बनाए, बनाने की कोशिश करेंगे, ठीक। तब तक के लिए बाय बाय।